देश भर में नीट परीक्षा को ले करके जो जबरदस्त विवाद चल रहा है उसमें मदबदेश की एक शात्रा है उसने अब जबलपूर हाई कोट का रुक किया है याचिका लगाई है निशिता सोनी ने जो भोपाल में रहती है और उन्होंने ये याचिका लगाई है कि जो परीक्षा के बाद उनके अंक आये हैं जो उन्होंने जब वेबसाइट पे डाउनलूड हुए थी उनकी आंसर शीट उससे मिलान किया तो उसके मुकाबले बेहत जादा कम है जो आंसर शीट उन्होंने मिलान किया उसके मताबिक उन्हें जादा नंबर आ रहे हैं वो जब मैंने अपनी आंसर की से अपनी OMR शीट चेक करी थी तब मेरा स्कोर हो रहा था 617 और जब जिस दिन रिजल्ट आया उस दिन मैं एक दम शूर थी कि मेरा अच्छा ही रिजल्ट आएगा लेकिन जब मैंने देखा कि 340 मार्स आये तो बहुत जादा शॉकिंग था मेरे और अनेक्सपेक्टेड भी क्योंकि इतने माक्स कभी मेरे कम आये नहीं है और नाहीं मेरे कोचिंग के किसी टेस्ट में इतने कम हुए होंगे और हमने एंटी पे मेल करी करी और कॉल करने की कोशिश करी बट उनका कुछ रिस्पॉंस नहीं था तो इस वजह से हमने हाई आप अकेले हैं या आपकी जानकारी में और भी ऐसे स्टुडेंट्स हैं जिनके साथ इस तरीकी कुछ गरबढ़िया हुई हैं मेरे जानने वाले में तो कोई नहीं है बट मैंने यूट्यूब पर जब देखा था तो मुझे काफी लोगों का पता चला कि उनके साथ भी ऐस नहीं हुआ था उनके एक्सपेक्टेट मांक्स, OMR और अंसर की से कुछ और था लेकिन रिपोर्ट कार्ड में कुछ और दिया हुआ था यहा जाती है अप लोगों के पास और कैसे आप लोग इसका मेलान करते हैं जो नीट की आंसर की और जो हमारी OMR शीट होती है वो जो आपने वहां पर एक्जाम के समय और शीट आपने भरी थी यह वो है इसके मुताबिक आपको 617 मार्क्स मिल रहे हैं और रिजल्ट आपका है आपके पास और रिजल्ट में आपको कितने मार्क सिखा एक बार वो आप दिखा दिए रिजल्ट में मेरा स्कोर 340 दिया हुआ है यह यहां पर तो अब आब बदाईए कि क्या लग रहा है आपको कि आपको कब से इसकी तेग्यारियों में लगी हुई थी कितना बड़ा एक सपना है यह आपका और अब जो हुआ है इससे आपको कितना असर दिख रहा है जब मैं 11 में थी मैंने अपना 11 12 राजस्तान से कंप्लीट करा है तो मैंने आकाश कोचिंग जॉइन करी थी तो मैं 11 से ही नीट के प्रप्रेशन कर रही हूं और जब मैंने 12 में नीट दिया था तो मेरा स्कोर उता अच्छा नहीं था कि मुझे कुछ कुछ कॉलेज मिल जाए तो जब हम पोपाल शिफ्ट हुए तो मैंने एक ड्रॉप लिया यह मेरा सेकेंड अटेम्ट था और इसमें मैं एकदम शॉड थी कि मेरा सेलेक्शन हो जाएगा मेरे मांक्स भी अच्छे आ रहे थे कि इसमें मुझे कोई अच्छा गवर्मेंट कॉलेज मिल जाता निराशा हुई है रिजल्स को देखकर बहुत जादा ह मुझे भी हुई मेरे पेरेंट्स को भी हुई और काफी जादा ही अनेक्सपेक्टेड था यह और 340 में तो मुझे बहुत मुश्केल है कुछ मिले और अगर मेरी जो अपील है हाई कोट में अगर वह हम जीत जाते हैं तो बहुत ही अच्छा होगा मुझे फिर मेरे मांक्स जो हुँगे वह रिवालुशन के जाएंगे और मेरा स्कोर अच्छा हो जाए है है हेरिंग के अभी डेट नहीं आई है बस अभी हमें नंबर मिला है इसको आप कैसे देखते हैं आप लोग जैसे जो हजारो स्टुडेंट्स होते हैं लागों स्टूरेंट में बैठते आपने ड्रॉप भी लिया था हाँ यह मेरा ड्रॉप यह था यह मेरा फर्स ड्रॉप था अब आप को क्या लग रहा है आगे कहां से होना चाहिए इसमें आपकी मांग क्या है मेरी तो यही है कि जो मैंने अपना पेटिशन फाइल किया है वो जीत जाओं मैं और मुझे जो म क्या बनना चाहते हैं इसके बात और कब से अपने सोच रहा का ता कि आपको डॉक्टर ही बना है यह मैने नाइन से सोचा था-था नाइन क्लास से मैंने सोचा था कि मुझे डॉक्टर बनना है तो मैंने 11 में 11 में 11 में मेंडिकल चूस करा था मामाइलध पी-सीवी ओर मेरे पापा भी मेडिकल लाइन में हैं तो मैं उनसे भी काफी प्रेरित होती हूं इसलिए मैंने मेडिकल लाइन जोज करी थी इसलिए मैंने निशिता सोनी है जिन्नोंने आज तक से खास बातचीत की है देश भर में नीट को लेकर जबदर बावाल मचा हुआ है केंद सरकार पे जमकर हमलावर है जो विरोधी पार्टियां विपक्षी दल है लेकिन इसकी बीच देश भर से ऐसे कई छात्र सामने आ रहे हैं जो अपने साथ एक तरीके से परीक्षा में धानली के गंभीर आरूप लगा रहे हैं और इसकी जाच की मांग कर रहे हैं भोपाल की निशिता सोनी भी उन में से एक है जिन्होंने अब जबलपूर हाई कोट का रुक किया है अपनी मांक्स को लेकर के अपनी आंसर शीट को लेकर के रवीश पाल सिंग भोपाल कर दो